गुड मॉर्निंग दोस्तों, welcome to my channel Karma blog. दोस्तों मैं आज एक दूसरा ब्लॉग लेकर आया हूँ, एक डिफरेंट ब्लॉग है ये, और ये excercise भी थोड़ा डिफरेंट है। हर किसी को ये करना नहीं आता, लेकिन ये काफ़ी अच्छा excercise है बॉडी के लिए, बॉडी बैलेंस के लिए, और बॉडी का जो इम्यूनिटी पावर है, बॉडी का जो हर चीज़ जो इसका स्ट्रेंथ लेवल है उसको इंक्रीज़ करने के लिए, फुल बॉडी, होल बॉडी इसका आपका ये ब्लड circulation के साथ इसका रिलेटेड है। मैं जस्ट स्टार्ट कर रहा हूँ, वीडियो ज़्यादा लंबा ना करते हुए excercise के बाद इसके बारे में बताऊंगा किस तरीके से करना है, कैसे करना है। जस्ट स्टार्टिंग आप देखिए किस हिसाब से करना है। दोस्तों सबसे पहले आपको ये पोजीशन आपको करना है, ये पोजीशन आपको इस पोजीशन में ये यहाँ तक होल्ड करना है। जैसे यहाँ तक आपने यहाँ तक किया, इस हिसाब से आपने सीधा अपने आप को स्ट्रेट ऊपर ऊपर खड़ा करना है। कमर को आपने कमर को स्ट्रेट करें, बैलेंस बनाएं। जो हमारा दोनों, जो मेरे सर के नीचे जो मेरा उंगलियां हैं उससे कंट्रोल करें सर को, और कोनी, दोनों कोनी से दाहिना और बायां, लेफ्ट एंड राइट का आपका बैलेंस बनाएं। आप ऊपर जाने के बाद आप यहाँ पर अगर आपको नया नया है तो आप यहीं पर ही होल्ड करें, यहाँ पर होल्ड करें। आप नया नया है तो जस्ट यहाँ तक उठ जाए, यहाँ तक होल्ड करें। इसके बाद आप बैलेंस बनाएं और कोशिश करें कि पाँव को स्ट्रेट करें। अगर आप स्ट्रेट कर लिया तो आप इसको यहीं पर ही होल्ड करें, आप वहाँ से ना हिलाएं। आप स्टार्टिंग में ज़्यादा टाइम तक नहीं रुक सकता है, स्टार्टिंग में आपको ये करने में थोड़ा दिक्कत आएगा। आपको जैसे सर में ब्लड आ जाता है ना, आँख लाल हो जाता है, ऐसे टाइप का आपका दिक्कत आएगा, आपको थोड़ा सा अनकंफर्टेबल महसूस होगा, आपको फील होगा। तो इसमें अगर आप अपने आप को कंफर्टेबल करना है तो इसको हमेशा हमेशा कंटिन्यू इसको आप excercise को करना है, और डेली कम से कम वन टाइम आपको दो मिनट हो, एक मिनट हो, आधा मिनट हो, लेकिन करना है। जैसे आप करोगे, मैं इसको फाइव मिनट से ज़्यादा मैं होल्ड कर सकता हूँ आराम से। मैं फाइव सिक्स सेवन एट मैं इतना तक मैं होल्ड कर सकता हूँ आराम से। मेरे को, मैं काफ़ी टाइम से करता हूँ ये excercise, ये काफ़ी काफ़ी excercise है। इसके बाद अगर आप यहाँ पर होल्ड हो जाए, आप इसको पाँव को फैला सकता है, आप पाँव को दाहिने बाएं, लेफ़्ट राइट, आगे पीछे आप कर सकता है। आप यहाँ पर जो भी एक्टिविटी ऊपर में करना चाहता है आप यहाँ पर कर सकता है। आप पाँव को लेफ़्ट राइट खोल सकते हैं। आपका जो जो आपका यहाँ पर flaxibility है उसको आप शो कर सकता है, आपका कितना flaxibility शरीर में है। और आप ये करेंगे तो जो आपका सेंटर है, जो आपका यहाँ पर जो आपका सेंटर है, लेग का सेंटर है, वहाँ पर आपका काफ़ी स्ट्रेंथ आपको महसूस होगा, काफ़ी स्ट्रेंथ आएगा वहाँ पर आपको। आपको जो कमर का जो स्ट्रेंथ है उसको आपको फील होगा, आपका इंक्रीज़ हो रहा है धीरे धीरे। आप इसमें अपने आप को काफ़ी काफ़ी अच्छा महसूस कर पाएंगे अगर आप डेली करेंगे। आप इसमें जैसे पीछे, आप पीछे ले जा सकते हैं, आप जैसे पाँव को पीछे कर सकता है। आपका बॉडी बैलेंस किस हिसाब से आपने बॉडी बैलेंस करना है। इसके बाद आप होल्ड करना है और तो पाँव को आगे कर सकता है। ये आप कितना टाइम तक होल्ड करना चाहता है ये आपके ऊपर है। तो इस हिसाब से आपने करना है इसको। बहुत बढ़िया excercise है ये, अच्छा excercise है दोस्तों। ये डाउन हो जाना है, इसके बाद आप फिर इससे
आपको करने का मज़ा ही कुछ और है। इससे आपको काफ़ी बेनिफिट्स है। आपका जो ब्लड circulation है, मैं जितना टाइम भी रहा हूँ, अगर आप इसको एक मिनट भी दो मिनट भी डेली करें तो आपका जो ब्लड circulation है दोस्तों, हम लोग मतलब सेवन इंटू ट्वेंटी फोर मतलब साल भर हम लोग ऐसे ही चलते हैं। हमारा जो ह्यूमन नेचर, हम लोग चलते ही ऐसे, excercise तो करते नहीं, बहुत कम फिजिकल excercise हम लोग बहुत कम करते हैं। और इसमें अगर आप हम लोग, हमारा सर हमेशा ऊपर की तरफ रहता है, एक भी excercise हम करते नहीं, सर नीचे आता नहीं, जिससे आपका ब्लड circulation हमारा पाँव से लेकर सर तक या सर से लेकर पाँव तक ये हमेशा एक ही बराबर में चलते रहता है। लेकिन दोस्तों अगर आप ये शीर्षासन, इसको शीर्षासन बोलता है, अगर ये शीर्षासन आप करेंगे तो आपका जो ब्लड है, जो ब्लड है पहले ये आपका ऐसे हमारा पाँव नीचे होने से पाँव से ज़्यादा फ्लो होता है, नीचे से ज़्यादा फ्लो इसका फ्लो होता है। और जैसे आपका सर नीचे आएगा, ब्लड पूरा सर में आ जाता है। जैसे अभी हमारा पाँव नीचे है तो हमारा ज़्यादातर खून का जो प्रेशर है वो नीचे की तरफ है। जैसे आपका सर नीचे आ जाएगा तो आपका ब्लड का जो प्रेशर है वो पूरा सर में आ जाएगा, जैसे हमारा, जिससे हमारा आँख, जो चेहरा है, हमारा फेस है, वो लाल हो जाता है। इस आसन से, इस excercise से आपका जो फेस का जो ग्लो है वो काफ़ी इंक्रीज़ होगा। आपका जो फेस में जो दागी है वो ख़त्म हो जाएगा। काफ़ी जो आपका हमारा बाल का जो प्रॉब्लम रहता है, बाल गिरने का, उसका प्रॉब्लम काफ़ी सॉल्व हो सकता है अगर आप कंटिन्यू रेगुलरली इसको फॉलो करें तो। इसके बाद आपका जो ब्लड circulation है, जिससे आपका ब्लॉकेज है शरीर में, कहीं सारा ब्लॉकेज हो सकता है हमारा नर्व में, हमारा ब्लड जो हमारा सही तरह हमें फ्लो नहीं करता और हमारा कहीं भी हाथ या पाँव में कहीं भी नार्व में प्रॉब्लम रहता है, हमेशा दर्द रहता है, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम रहता है। अगर आप ये excercise करेंगे तो हमेशा आपका फ्लो बना रहेगा। आपका शरीर का जो ब्लड का जो है, जहाँ पर भी ब्लॉकेज है, उस ब्लॉकेज को वो फ्लो, जो फ्लो होगा, जो इसका स्पीड होगा, उस स्पीड में उसको फ्लो को, जो ब्लॉकेज है उसको तोड़ देगा। इससे आपका काफ़ी सारा जो भी जहाँ पर पेन वगैरह होगा वो आपका ख़त्म हो सकता है। इसमें आपको बेनिफिट्स, काफ़ी सारा बेनिफिट्स है दोस्तों। और आपको memory इंक्रीज में, memory, आपका memory पावर बढ़ाने में इसका काफ़ी सारा मदद है, मदद करेगा। दोस्तों मैं वीडियो ज़्यादा लंबा हो रहा है, काफ़ी सारा excercise इसमें आप और भी है जो मैं इस वीडियो में इंक्लूड नहीं कर रहा हूँ, और भी नेक्स्ट ब्लॉग में लेके आऊँगा। ये ब्लॉग में यही excercise के बारे में आपको बताना था, शीर्षासन, जो कि मैं नेक्स्ट आपको एक बार और दिखा देता हूँ इसको किस हिसाब से करना है। ये है इसका तरीका, हाथ रखना है, पंजे को यहाँ पर सिर, सर को लगाना है, सर को लगा के आपने जस्ट अपने आप को पुश करना है, पुश करना है और आपने खड़ा हो जाना है, बस आपने खड़ा हो जाना है। आप कितना टाइम तक होल्ड कर सकता है ये आप तय करें, खुद अपना माइंडसेट बनाएं। आप रुक सकता है, आप खुद रुक सकता है अपने आप को, ये आपका बॉडी है, आप रुक सकता है। तो कोशिश करें दोस्तों इस हिसाब से आप धीरे से, फिर जब डाउन होंगे आप, आप कोशिश करें आप धीरे से आप डाउन हो जाए,
जिससे आपको कहीं पर भी चोट ना आए। और जो हमेशा करता है ये excercise, इसको काफ़ी सारा बेनिफिट्स मिलेगा हमेशा अगर करने से। दोस्तों इस ब्लॉग में इतना ही था, वीडियो काफ़ी लंबा हो रहा है, काफ़ी अच्छा excercise है। अच्छा लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें दोस्तों। और अपने दोस्तों को भी एनकरेज करें, अपने दोस्तों को भी मोटिवेट करें, जो आपके साथी है उसको मोटिवेट करें और ब्लॉग ज़रूर देखें। और कोई भी कमेंट्स हो, कोई भी बात हो, इसमें आप कमेंट्स करें, कमेंट्स बॉक्स में जाए कमेंट्स करें, मैं ज़रूर कोशिश करूँगा आपका सोल्यूशन देने के लिए जितना मेरे से संभव है। जय हिंद, जय भारत।